जहेंदे प्यारे साथियों, रोजगार विद अजय यूटूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वाज़त है आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ आपके साथ में राज़स्तान पुलिस में नोर्मलाई जसन के बारे में कि देखो पेपर हो चुका है और आप सबी का जो पेपर है बिल्कुल आप जितनी तयारी कर रखे थे आपकी जैसी तयारी थी आपका जैसा अनुमान था बिल्कुल ठीक उसी तरीके से आपका पेपर हुआ होगा यहाँ पर आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि जो राज़स्तान पुलिस का पेपर है उसमें क्या नोर्मलाईज़सन होगा या नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर टोटल जो सिफ्ट हुई थी उनमें कुछ सिफ्ट थी जो बहुत ही ज्यादा हार थी और कुछ सिफ्ट थी जिनमें जो की बहुत ही ज्यादा एजी थी जैसे हम बात करें तेरा तारीक के सिफ्ट के बारे में देखो तेरा तारीक की जो मोर्निंग सिफ् सब्सक्राइब लुए जिनके सिफ्ट यहां पर मैं सबसे पहले आपके साथ बात करूंушки क्यांसी लुए ज़पकिया। आठवी shift जो उसकी तुलना में कम harr थी और जवर दूसरी shift थी वू लगबग 8.500 के बराबर hard थी सब्से जञ cucumbersן हार थी छटी shift शटे shift इसके अलावा जने मैं बात करूं? इजी shift वर तो इजी में सबसे easy shift थी 5, 1 पहली और 7 पहली shift और 7 ही shift ये easy shift वर ये 맞아 Chap तो में काउंट थी यहां पर जो पहली और दूसरी सिप्ट था ठीक है इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूं ओलमोस्ट जो कंडिडेट पेपर देके आये थे वो बता रहे थे कि इन दोनों सिप्टों में लगबग दस से पंदा नंबर का अंतरा आने वाला है क्योंकि दूसरी सिप्ट थी जो बहुत हार थी उसमें एक एक डिड़ेट पेज के तो क्यों सना रहे थे साथ इसाथ बाकी सारक सारा पेपर एक मोडेरेट लेवल का था बाकी सिप्ट भी एक मोडेरेट लेवल की थी लेकिन यह सिप्ट बहुत ज़्यादा हार थी अब यहां पर क् होगा या नहीं होगा देखो इस पेपर में क्या हुआ था ना तो हमें पेपर दिया गया था हमें पेपर का कोई पता ने कि पेपर हमारा किस तरीके सुआ तो क्योंकि पेपर को वहीं पर रख लिया गया था जदी पेपर हमारे हाथ में आता है हम पेपर को लेके आते हैं तो ह आठ के आठके पेपर आज हमारे हाथ में होते होर। हम सभी के सभी पेपरों में आपस महें कॉंप्यर करते। और हमें पता चल जाता कि लगबग कॉनसिप्ट हाड है कॉंसिसफ्ट एची है। लेकिन यहां पर जहां तक मेरे को chance लगता है और मैंने जिन भी लोगों से discuss किया है सब यही बोल रहे हैं कि यहां पर normalization नहीं होगा उसका कारण यह है कि यदी normalization होता तो वो paper को घर पर भेजते paper को center पर नहीं लेते इन्होंने paper को center पर रख लिया वो normalization नहीं करना चाहते क्योंकि हमारे पास अब objection करने के लिए कोई authentic proof नहीं बचा हुआ है ठीक है तो यहाँ पर possibility है कि normalization नहीं होगा जादा अक्तर possibility है इस चीज़ की बाकी मैं इसके उपर और भी authentic information लेके आने वाला हूँ बिल्कुल authentic source के बेस पर कि क्या यहाँ पर normalization होगा या नहीं होगा साथ-साथ इसी वीडियो के description में मैंने एक वीडियो का link एड़ किया है जहाँ पर मैंने discuss किया है इसकी expected कटोब के बारे में कि यहाँ पर लग बग कटोब कितनी जा सकती है तो आप इस वीडियो को देखें साथ-साथ expected कटोब के वीडियो को देखें जो मेरी expected कटोब का वीडियो वै एक बहुती सटिक अनुमान है क्योंकि मैंने जो वो वीडियो था वो भूत सारे authentic source के बेस पर बनाया था YouTube चैनल पर बहुत सारे जिनोंने expected कटोब के वीडियो बना रखे थे वहां से मैंने वहां से मैंने content उठाया फिर आपस में content का compare किया और last में overall मैंने और मेरी team ने एक बहुती सटिक कटोब बनाने का काम किया ठीक है तो इसी वीडियो के description में मैंने एक बहुती सटिक कटोब का नुमान बताया है कि लगबग कितनी जा सकती है साथ इसी वीडियो के description में आपको एक वीडियो मिलेगा कि राजस्तान पुलिस में यदि आप लगते हो तो आपकी salary कितनी रहने वाली है probation period में आपको कितना क्या amount मिलेगा आपके pocket में कितना रोपाएंगे और probation period complete होते ही आपकी जेब में कितना रोपाएंगे इसके अलावा यदि आपका target है सरकारी नोकरी लगना तो आप इस channel को ज़रू subscribe करें क्योंकि इस channel के माध्यम से मैं पूरे भारत में यदि कहीं भी कोई भी सरकारी नोकरी के संब्दवे notification निकलता है तो सबसे पहले अपडेट रखूँगा भूद भूद धन्यवाद आप सबी साथ योगों को देखने के लिए थेंक्स बाई